आज हम आपको दिखा रहे हैं बोकारो कोलियरी की ये तस्वीर और ये जो कोलियरी है ये सौ साल अपने पूरे कर लिए हैं। देश आजादी का अमृत महोत्सव तो मना ही रहा है, लेकिन इस कोयलरी ने अपना सौ साल पूरा किया है और अब भी ये इलाके का लाइफलाइन बना हुआ है। हमारे साथ इस कोयलरी के जीएम राव साहब हैं। किस तरीके से आप अभी भी लाइफलाइन बने हुए हैं और किस तरीके से आप जो नेशन की सेवा कर रहे हैं उसमें ये कोयलरी अपना योगदान दे रहा है?
देखिए, हमारा प्रत्यक्ष रूप में हमारा मैन पावर आज के दिन छब्बीस सौ है। जब ये कॉलरी चलता है, हम एक जो समीक्षा करके देखते हैं, हमारा एक कामगार का काम के पीछे करीब करीब 19 से 25 आदमी का जीविका आधार रहता है। देखिए, बगल में आप चाय ठेला वाला है, टायर पंक्चर वाला है, गोलगप्पा बेचता है, ये सब लोग हमारे ऊपर, मतलब मैं आश्रित नहीं बोल सकता हूँ, but they are our respected stakeholders. उसी से रौनक है यहाँ। और हमारा कर्मी, इनका आज मेरे को लगता है बहुत सारे लोगों का ये तीसरा पीढ़ी काम कर रहे हैं यहाँ। क्या विनय जी, इनका दादा परदादा बहुत योगदान दिया। इसी तरह आज इस कॉलरी का प्रोडक्शन ठप होके, लगभग ठप होके, तो काफी 20 साल के बाद हाईएस्ट प्रोडक्शन हम लास्ट बिफोर ईयर किया, दो लाख संतानवे हजार, करीब तीन लाख किए हैं। और इस साल हम साढ़े तीन से चार लाख के बीच में प्रोडक्शन करने वाला है। और ये प्योरली डिपार्टमेंटल होता है। यहाँ पे हमारा ही सीसीएल का श्रम शक्ति से यहाँ प्रोडक्शन होता है।
तो सीसीएल के श्रम शक्ति से प्रोडक्शन होता है और नेशन बिल्डिंग में इस कोयलरी का अपना योगदान है। और जैसा कि बता रहे थे GM SAHAB कि किस तरीके से यहाँ तीन तीन पीढ़ी के लोगों ने अपना योगदान दिया है। कैसा लगता है आपको कि आप नेशन बिल्डिंग में अपना योगदान दे रहे हैं?
देखिए, राष्ट्र के उत्थान के लिए हम लोग जो भी करते हैं सहज उसमें हम लोग को खुशी होती है और हम लोग भाग्यशाली हैं कि इस कंपनी में अपना तीसरा पीढ़ी का काम करते हुए आज ये कंपनी नवरत्न कंपनी के रूप में स्थापित है और आगे भी भविष्य इसका बहुत उज्जवल है और देश के उत्थान में बोकारो कोयल Area, B AND K Area काफी अभी अपना योगदान देगा।
के डेट में भी ये कोयलरी अच्छी है और किस तरीके से यहाँ के एम्प्लॉय अपना योगदान दे रहे हैं जानते हैं। कैसा लगता है खौड़े जी आपको?
सर देखिए, यहाँ क्या है, ये बहुत ही पुरानी कोलेरी है। इस कोलेरी के सारे मजदूर, ऑफिसर, आसपास के रहने वाले एक परिवार की तरह काम करते हैं। सबकी एक सोच है कि इस देश को ऊर्जा की जो रिक्वायरमेंट है उसको इस माइन से पूरा किया जाए और सब मिलजुल के कार्य करते हैं। जो भी कठिनाइयां होती हैं हम लोग प्रशासन के सहयोग से उस चीज को निदान करते हैं और इस कोलेरी को एक राष्ट्र के अच्छे रूप में ले जाने के लिए अपना कार्य देते हैं।
किस तरह से आप लोग इसमें स्वच्छता को भी योगदान दे रहे हैं और किस तरह से उसे अपना रहे हैं यहाँ पर?
हाँ, स्वच्छता के लिए अभी हम लोग का यहाँ पे काफ़ी इक्विपमेंट्स है, ये वर्कशॉप है, बगल में इसका स्क्रैप भी बहुत कचरा भी भरा हुआ था, उसके लिए।